जे श्रीमन नारायन जो टिपनी मैं देने जा रही हूँ वह रामानुजदास श्रीमन गट्टू विर्णो गोपालन स्वामी द्वारत दी गई है। अध्याय साथ ज्ञान विज्ञान योग श्लोक छे। येतद्योनीनी भूतानी सर्वानीती वुपधारया अहम् कृच्ष्नस्या जगताहा प्रभवाहा प्रलयस्तधा वुम् गीताचारे श्रीकृष्न परमात्मा अर्जुन सहित हम सभी को ज्ञान विज्ञान योग की शिक्षा दे रहे हैं। परमात्मा कह रहे हैं अर्जुन जीवन और प्रुकृती के संयोग से ही ब्रह्मा से लेकर त्रण परत तक संपून जगत का निर्मान हुआ है। प्रंतु ये जीव और यह प्रुकृती दोनों मेरे ही वश में रहते हैं और इन दोनों के संयोग से बना हुआ यह सारा संसार भी मेरे वश में है। इसके अलावा मैं ही इस संसार को रचता हूँ और मैं ही इसका विनाश भी करता हूँ। मैं इस संपून विश्व का स्वामी हूँ। अर्जुन इस निर्देश को दिर्णता पुर्वक और निश्चित रूप से जानू बिना किसी संदेह के जान ले कि इस संपून जगत के स्वामी शुरी मन नारायन ही हैं। उन शुरी कृष्ण परमात्मा की तरहां जो शुरी मन नारायन का अवतार हैं। संपून स्रिष्टी के स्वामी हैं। मालिक के साथ जैसा होना चाहिए वैसा बनने का प्रयास करते हुए आए श्री कृष्ण परमात्मा के शब्दों को वैसे के वैसे ही दो रहाएं जैसे में हैं। एतद्योनी निभूतानी सरवानी तिवुपधारया आहम कृष्णस्य जगतः प्रभव प्रलयस्तधा। श्री मत भगवद गीता का संपून सार श्री कृष्ण परमात्मा द्वारा अध्याए 18 के श्लोक 65 से 70 में आठ कारे करने के लिए दिया गया है। श्री कृष्ण कहते हैं मैं उन लोगों से प्रेम करता हूँ जो इन आठ बातों का पालन करते हैं। मैं उन भगतों की हर तरह से रक्षा करूँगा। श्री कृष्ण परमात्मा द्वारा बोली गई संपून भगवद गीता को सुनने के बाद अरजुन कहते हैं करिशिये वचनम तवा। जिसका अर्थ है श्री कृष्ण मैं वैसा ही करूँगा जैसा की आप कहते हैं। यही कारण है कि श्री कृष्ण ने अरजुन को सभी प्रकार की सफलताएं और विजये प्रदान की है। आईए हम परमात्मा को अपना वचन दे कि हम इन आठ कारियों का पालन करेंगे। परमात्मा को इस शब्द देने से बड़ी कोई पूजा तप या यग्य नहीं है। मैं यहे आठ वरत कहूंगी जो हमें करने चाहिए। आप सब कृपया अपने मन और हिर्दे में इन पर विचार करें। इस तरह से हम श्री कृष्ण को अपना वचन देते हुए हम सभी श्री कृष्ण के प्रसन भरे मुख की कल्पना करें और इस आनंद को महसूस करें। जैए श्री मन नारायन। ये है हमारे आठ वादे। हमारा पहला वादा हे श्री मन नारायन जैसा कि आपने निर्देश दिया है मैं हमेशा आपका ध्यान करूंगी और आपके बारे में सोचूंगी। हमारा दूसरा वादा हे श्रीमन नारायन, जैसा आपने सलहा दी है, हमेशा आपका भक्त रहूंगी हमारा तीसरा वादा हे श्रीमन नारायन, मैं आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्टी के लिए अपने सभी कार्य करूंगी हमारा चौथा वादा हे श्रीमन नारायन, जैसा कि आपने अनुसरन करने के लिए कहा है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि मैं आपकी हूँ और मैं हमेशा हाथ जोड़ूंगी और आपको नमस्कार करूंगी और आपकी पूजा करूंगी हमारा पांचवा वादा हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके शब्द याद आते हैं माम एकम शरणम वरजा 1866 कि आपने आत्म समर्पन करने के लिए कहा था हे श्रीमन नारायन, मैं केवल आपकी शरण में जाती हूँ हमारा छटा वादा हे श्रीमन नारायन, मुझे आपके शब्द माशुचाह 1866 याद है कि आप हमें शोक ना करने का आश्वासन दे रहे हैं, मैं अब और शोक नहीं करूंगी हमारा सात्मा वादा हे श्रीमन नारायन, आपने हमारे लिए श्रीमत भागवत गीता प्रदान करके हम सभी पर कृपा की है और आशिरवात दिया है मैं प्रती दिन कम से कम एक श्लोक पढ़ने या सुनने का वादा करती हूँ हमारा आठमा वादा हे श्रीमन नारायन आपने गीता को पूरी मानवता तक पहुँचाया, मैं गीता में आपके दिव्य शब्दों को उन भक्तों तक पहुँचाने की कोशिश करूंगी, जो गीता से अपरिचित है, हमने अभी अभी परमात्मा से अपने आठ वादे किये हैं, श्रीमन नारायन क हर दिन यह वचन देना कि हम वही करेंगे जो वे स्वैम कहते हैं अपने आप में एक महान पूजा है आइए हम अपने अडिक विश्वास के साथ उन्हें अपना वादा दे ये श्रीमन नारायन जैसा आप कहते हैं मैं वैसा ही करूँगी जैसा आप चाहते हैं, मैं वैसा व्यवहार करूँगी और केवल आपके लिए काम करूँगी श्रीमन नाराएन करिशिए वचनम तवा जिसका अर्थ है, श्रीमन नाराएन मैं आपके निर्देशों के अनुसार कारे करूँगी सर्वं शुरी कृष्णा आर्पनमस्तु जे श्रीमन नारायन ये तद्योनीनी भूतानी सर्वानीती वुपधारया आहम कृष्णस्य जगताहा प्रभवाहा प्रलयस्तधा वुम् ये तद्योनीनी भूतानी सर्वानीती वुपधारया आहम कृष्णस्य जगताह प्रभवाह प्रलयस्तधा श्रीमन नारायना करिश्ये वचनम्तवा सर्वं श्री कृष्णार पनमस्तु जै श्रीमन नारायना जै श्रीमन नारायन सभी भक्तों से विशेश निवेदन हमारे जीवन में सभी चीजों में हम ततकाल और प्रभावी परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए प्रती दिन एक मिनट व्यतीत करें और नारायन अस्त्रम पढ़ें नारायन अस्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायन अस्त्रम वेब साइट पर जाएं जो www.narayanasram.org है और पंजी करन में अपना नाम और इमेल प्रदान करें आपके दुआरा प्रदान किये गए इमल पर आपको एक नारायन अस्तरम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रामायन शलोक, एक गीता शलोक और एक विश्नु नाम है इन तीनों को मिला कर नारायन अस्तरम कहा जाता है प्रतियक व्यक्ति को इन शलोकों का भिन संयोजन प्राप्त होता है जब हर कोई 24,000 भक्तों के साथ प्रति दिन अपने नारायन अस्तरम को पढ़ता या सुनता है संपून रमायन परायन का एक दौर, श्रीमत भगवत गीता परायन के 33 राउंड, श्री विश्नु सहसनाम स्तोत्र परायन के 24 राउंड हर रोज पूरे होते हैं यह एक ऐसा उलेखनिय और असाधारन परिणाम है जो हर दिन ऐसा करने से निकलता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदसे तुरंत जाकर अपना नारायन अस्तरम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन